अगर आपकी स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा टैनिंग हो गई है, शरीर का रंग बिल्कुल काला हो गया है और आप अपने शरीर के रंग को गोरा करना चाहते हैं, निखारना चाहते हैं, सालों पुरानी जमी हुई मैल और गंदगी से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आज एक बड़ी ही कमाल की होम रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने इस्तेमाल करा है एलोवेरा लीफ का। मैंने अपने घर पर ही एलोवेरा का पौधा लगाया हुआ है और आपसे भी मैं यही कहूँगी कि अपने घर पर एलोवेरा का एक प्लांट ज़रूर लगाइए। काफ़ी लो मेंटेनेंस प्लांट है और एलोवेरा के वाकई में बड़े ही चौंका देने फ़ायदे वाले फ़ायदे होते हैं हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारी सुंदरता को बढ़ाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने एलोवेरा का लीफ का एक छोटा सा पार्ट कट करा है और रिमेनिंग लीफ को मैं फ्रिज में स्टोर करके रखने वाली हूँ ताकि ये खराब ना हो। फ्रिज में एलोवेरा की लीफ को अगर हम रखेंगे ना तो ये दो तीन दिनों के लिए खराब नहीं होती है, अच्छे बिल्कुल सही सलामत होती है। तो यहाँ पर मैंने लीफ का इस तरीके से पील को रिमूव करना शुरू कर दिया और फ्रेश एलोवेरा जेल का हमें यूज़ करना है। टैनिंग को रिमूव करने के लिए, शरीर के रंग को गोरा करने के लिए। एलोवेरा में स्किन व्हाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जो कि शरीर के रंग को नेचुरल तरीके से गोरा करने का काम कर सकती हैं। ये हमारे शरीर को तुरंत गोरा बनाती हैं, निखरा हुआ बनाती हैं और खूबसूरत बनाने का भी काम करती हैं। तो एक मीडियम साइज़ की एलोवेरा लीफ का ही यूज़ करना है। एलोवेरा जो होता है ना, ये दोनों स्किन टाइप के लोग यूज़ कर सकते हैं। यानी कि ऑयली स्किन वाले भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और ड्राई स्किन वाले लोग भी एलोवेरा की लीफ का यूज़ कर सकते हैं। ऑयली स्किन वालों के लिए एक्सेस ऑयल प्रोडक्शन को कंट्रोल में रखने का काम करती है। यानी कि जिनकी स्किन एक्सेस ऑयली है ना, उनके सीबम प्रोडक्शन को कंट्रोल में रखती है। स्किन को एक्स्ट्रा ऑयली नहीं होने देती है। वहीं दूसरी तरफ़ ड्राई स्किन वालों के लिए भी ये किसी वरदान से कम नहीं है। ड्राई स्किन वालों के स्किन के ये हाइड्रेशन देने का काम करती है। ड्राई स्किन वालों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि उनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है और ड्राई होने की वजह से उनकी स्किन कहीं से फ्लेकी हो जाती है, पैची हो जाती है। इसीलिए ड्राई स्किन वालों के लिए भी ये बेस्ट होती है। तो यहाँ पर मैंने एलोवेरा की लीफ को इस तरीके से पील को रिमूव करा है और अब मैंने इसमें अच्छी तरीके से कट्स लगा लिए हैं ताकि इसके जेल को स्कूप आउट करना थोड़ा सा आसान हो जाए। तो बस अब एलोवेरा के सारे जेल को मैं स्कूप आउट कर रही हूँ और फ्रेश एलोवेरा जेल की बात ही अलग होती है। मार्केट में मिलने वाले बंद डिब्बे के एलोवेरा जेल का प्रयोग कभी नहीं करना चाहिए। वो हमारी स्किन के लिए बेनिफिट्स तो को, कोई नहीं देता बल्कि और हमारी स्किन को नुकसान पहुंचाता है। तो मैं हमेशा ही अपने व्यूअर्स को एक सलाह देती हूँ कि हमेशा फ्रेश चीजों पर ज़्यादा से ज़्यादा रिलाई करिए, यानी कि नेचुरल चीजों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करना चाहिए और मार्केट वाले केमिकल वाली चीजों का इस्तेमाल हमें कम करना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने सारे एलोवेरा जेल को निकाल लिया है और अब ये एलोवेरा जेल यूज़ करने के लिए तैयार हो गया है। हम केवल फ्रेश एलोवेरा जेल का यूज़ करेंगे, छिलका हमें यानी कि पील हमें इस्तेमाल नहीं करना है। आपने काफ़ी सारे यूट्यूब वीडियोस में देखा होगा कि लोग इसके छिलके का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन छिलके में ऐसे कोई मेडिसिनल बेनिफिट्स होते नहीं है, तो केवल जेल का मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। सारे जेल को अच्छी तरीके से निकाल लीजिए। एलोवेरा का पौधा अगर नहीं है तो आज ही जाकर किसी पास की नर्सरी से, से जाकर ले आइए।
और इसके रिजल्ट्स बड़े ही कमाल के मिलते हैं। लॉन्ग टर्म तक हमें अपनी स्किन के ऊपर रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे अगर आप इस तरीके से एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एलोवेरा जेल को फेंटना शुरू कर दिया, अच्छी तरीके से इसे मैंने मिक्स करा है ताकि इसमें लम्स ना रहे। और अब मैं इस फ्रेश एलोवेरा जेल में डालने वाली हूँ एक चम्मच भरकर हल्दी पाउडर। हल्दी भी हमारे रंग को निखारने का काम करती है, हमारी स्किन में ग्लो लाने का काम करती है और स्किन को ब्राइटनिंग इफेक्ट देने का भी काम करती है। यानी कि इंस्टेंटली हमारे स्किन टोन को लाइटन अप करने का, ब्राइटन अप करने का काम करती है टर्मरिक पाउडर। मैंने यहाँ पर नॉर्मल किचन में यूज में आने वाली अपनी हल्दी का इस्तेमाल करा है। आपसे भी मैं यही कहूँगी कि हल्दी का इस्तेमाल जरूर करिए। और अब मैंने इसमें डाला है एक चम्मच भरकर अपना ग्राम फ्लोर यानी कि बेसन। बेसन हमारे स्किन के पोर्स को क्लीन करने का काम करता है, जिससे हमारे स्किन का जो कलर है ना ओवरऑल वो लाइटर अपेयर होता है, यानी कि हमारे स्किन का कलर और भी ज्यादा गोरा हो जाता है। हम सभी चाहते हैं कि हमारी स्किन का कलर बिल्कुल गोरा हो, निखरा हुआ हो, खूबसूरत हो। और स्किन को गोरा करने के लिए हम लोग अलग अलग स्किन वाइटनिंग क्रीम्स यूज करते हैं, स्किन स्किन वाइटनिंग के लिए लोशंस यूज करते हैं, लेकिन इससे हमारी स्किन और भी ज्यादा डैमेज हो जाती है। तो स्किन को रिपेयर करने के लिए, हील करने के लिए जरूरी है कि आप नेचुरल चीजों पर ज्यादा से ज्यादा रिलाई करिए। यहाँ पर मैंने एक थिक सा पेस्ट बना लिया है एलोवेरा जेल, हल्दी और बेसन को मिक्स कर कर। ये हमारा स्किन वाइटनिंग बॉडी पैक बनकर रेडी हो गया है। इसे अपनी पूरी स्किन पर अप्लाई करें और 15 मिनट के लिए इसे अपनी स्किन पर लगा कर रखें। 5 मिनट मसाज करें इससे ताकि स्किन के पोर्स को डीपली क्लीन कर पाए और उसके बाद 15 मिनट के लिए आपको इसे एयर ड्राई होने देना है पैक की तरह। और 15 मिनट्स बाद जब ये बॉडी पैक आपकी स्किन पर ड्राई हो जाएगा तब आप ठंडे पानी के नीचे, हल्के गुनगुने पानी के नीचे इसे वॉश कर सकते हैं। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए हफ्ते में एक से दो बार आपको इस बॉडी पैक को अप्लाई करना है। अपने हाथों पर अप्लाई कर सकते हैं, पैरों पर कर सकते हैं, नेक पर अप्लाई करना बिल्कुल मत भूलिए। इवन आप इस बॉडी पैक को अपने डार्क अंडर आर्म्स को भी लाइटन अप करने के लिए यूज कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब।